बुलेट ट्रेन के ट्राइल रन के साथ ही भारत का बरसो पुराना सपना साकार हो जाएगा मुंबई हमदाबाद हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट को जापान सरकार की मदद से पूरा किया जा रहा है जिसे तयवक्त पर पूरा करने के लिए इंजीनियर और मजदूर दिन रात काम में जुटे हुए है इस बीच भारत में जापान के राजदूत हिरोशी सुजुकी इस हाई स्पीड रेल कॉरिडूर परियोजना का निडिक्शन करने पहुचे उन्होंने गुजरात के नफसारी में इस परियोजना पर काम कर रहे हैं लोगों से मुलाकात भी की निडिक्शन के बाद हिरोशी सुजुकी ने इस बुलेट ट्रेन परियोजना की तारीफ की उनके मुतावी की परियोजना भारत में हाई स्पीड रेल की दिशा में करांती लाएगी उमीद जताई जा रही है कि सूरत और बिली मुरा के बीच जून दोहजाशाब़ीस तक बुलेट ट्रेन का ट्रायल शुरू कर दिया जाएगा इससे पहले इस हिस्से पर अक्टूबर दोहजार थेज तक पूल बनाने का काम पूरा कर लिया जाएगा जिसके बाद ट्रेक निर्मान का काम शुरू होगा अच्छी बात यह है कि इस परियोजना की राह का सबसे बड़ा रोडा अब दूर हो गया है क्योंकि इस पहियोजना के लिए लगभग 99 प्रतिशत भूमी का अधिकरन हो चुका है बताये गए कि महाराश में कुछ देरी हुई लेकिन अब वहां भी करीब अन्ठानवे फीजदी जमीन का अधिकरन हो चुका है पिसले तीन चार मेने में हमें महारास्टा सकार से बहुत ही अभूत पूरा समर्थन मिला है और जितने भी हमारी जमीन की समस्याएं थी पूरी हमारी खतम हो गई है 98 परसेंट लेंड एक्विशन महारास्टा में हो गया है इनी सब वजहों से माना जा रहा है कि तैस समय पर बुलेट ट्रेन का काम पूरा हो जाएगा और 2026 तक मुंबई एहमदाबाद के बीच विकास बुलेट की रफ्तार से दोड़ने लगेगा